दोस्तों, इस वीडियो में मैं एक स्ट्रे डॉग जो होता है उसका इलाज बताने वाला हूँ। जैसे उसको जख्म हो जाता है, कीड़े हो जाते हैं, उसका बहुत ही सिंपल सा ट्रीटमेंट है, घर पे ही आप इलाज कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और वीडियो को सेव कर लेना, भविष्य में आपके काम आएगी। और जो है अगर सपोर्ट करोगे तो मैं और ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ, तो मेरे चैनल की रीच बनेगी और जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास यूट्यूब पहुँचाएगा, जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होते हैं। तो मतलब मैं रुपये पैसे कमाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मेरे रुपया नहीं मिलता है यूट्यूब से, क्योंकि इसमें मार काट की बात होती है, जख्म वगैरह की मतलब। तो इस वजह से जो है इस पर ऐड नहीं चलते हैं, बहुत ही कम वीडियो पे ऐड आते हैं, तो इसलिए तो मेरी कोई अर्निंग नहीं हो पाती है। सिर्फ और सिर्फ ये मैं एनिमल्स की हेल्प के लिए ही ये सब करता हूँ, क्योंकि हर जगह एनजीओ वगैरह नहीं है। तो जो है इस चक्कर में डॉक्टर वगैरह भी नहीं आते हैं। जैसे आपका स्ट्रे कोई डॉग है, आपका गली का कुत्ता है, उसको बीमार हो जाए, खुजली हो जाए तो, या फिर जख्म हो जाए, तो जो है डॉक्टर बोलेगा आप उसको पकड़ लो। पहली बात तो एक गली के कुत्ते को पकड़ना बहुत ही मुश्किल है। अगर आपने पकड़ भी लिया, वो इंजेक्शन वगैरह लगाएगा, स्प्रे वगैरह दे के जाएगा आपको, और अगले दिन आपके पास वो आने ही वाला नहीं है। तो बहुत सारी समस्या होती है। लोग लोग डॉक्टर कितनी महंगी फ़ीस, चलो फ़ीस भी अगर एक बार कोई डॉक्टर फ्री में कर भी देगा, पर कुत्ते को पकड़ना बहुत मुश्किल है, फिर उसको ढूंढना बहुत मुश्किल है, वो इधर उधर छुप जाता है। तो बहुत ही सिंपल सा ट्रीटमेंट है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना कि जो है काम आ जाएगी। अगर हम खुद से ये सब कर लेना, जख्म और खुजली, ये दो ही केस मिलते हैं कि जो गली का कुत्ता होता है बेचारा, और उसका इलाज बहुत ही सिंपल है, tablet में आप उसको दे के कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर कुछ समझना है तो वैसे तो एक दो बार वीडियो देख लोगे सब कुछ समझ में आ जाएगा, फिर भी कुछ समझना है तो मैं इसका इंस्टाग्राम का लिंक डालता हूँ वहाँ पे, वहाँ पे आप जाके अपने केस की फ़ोटो या वीडियो सेंड कर सकते हैं। वहाँ पे भी मैं यही सब कुछ सेम बताऊँगा कि भाई इतनी tablet देनी है, ऐसा करना है। तो आप एक दो बार वीडियो देख लोगे, मेरी कोई सी भी वीडियो उठा के देख लो, सब मैं यही ट्रीटमेंट बताया है। क्योंकि जख्म तो एक ही है यार, जख्म में तो वही tablet देनी है जख्म सुखाने के लिए। तो अभी तो दोस्तों प्लेटफार्म अपना कुछ बड़ा भी नहीं है, जैसे सोशल मीडिया का ये अकाउंट है। भविष्य में मैं एक हॉस्पिटल और एक फार्म बनाने वाला हूँ। मैंने ज़मीन वगैरह तो ले रखी है, पर बस समस्या इतनी है बहुत सारी, क्योंकि डोनेशन वगैरह मैं किसी से लेता नहीं हूँ, मुझसे भीख किसी से मांगी नहीं जाती है। दस आदमियों को सुनाओ तब जाके एक कोई मदद के लिए आता है, और वो भी दस तरह के सवाल करता है। तो खैर वो एक अलग विषय है। तो जब वो फार्म वगैरह बन जाएगा तो फिर मेरे पास पूरी एक डॉक्टर की टीम होगी, फिर मतलब एक अलग तरीके का सिस्टम बना देंगे। ऐसा कोई एनजीओ भारत में अभी तक नहीं है। तो क्योंकि मैं चाहता हूँ कि यार एनजीओ की ब्रांच कितनी खोल देंगे हम, ब्रांच खोलूँगा मैं भी पूरे भारत में, पर यह है कि कितनी ब्रांच खोल लेंगे हम। तो अगर हम लोगों को ही गाइड कर दें कि भाई एक tablet देनी होती है, इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा वो, तो फिर जो है एनजीओ डॉक्टर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो बड़े बड़े केस होते हैं भाई, किसी का पैर कट गया, किसी की आँख फूट गई, बहुत सारी चीज़ें इस तरह की होती हैं, तो उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी। और उसके लिए जो सीरियस केस होते हैं, जैसे गाय बछड़ा हो गया कोई आवारा, उसको रेस्क्यू करके हम ला सकते हैं अपने फार्म पर। तो दोस्तों जो है वीडियो को शेयर करना और जो है सब्सक्राइब कर लेना। अब क्या होता है कि चलो भले आपके सामने अगर ये वीडियो आती है तो आपको इंटरेस्ट भी नहीं है सब में, तो सब्सक्राइब के लिए इसे बोल रहा हूँ कि जितने सब्सक्राइबर होते हैं ना, फिर कम से कम उतने लोगों को तो नोटिफिकेशन जाएगा ही, आप मेरी वीडियो मत देखना।
तो इस चक्कर में जो है यूट्यूब फिर और लोगों को भी रिकमेंड करता है, तो चैनल थोड़ा मतलब बड़ा हो जाएगा, ज़्यादा लोगों तक मेरी बात पहुँच पाएगी, जो मैं मेहनत कर रहा हूँ मेरी सफल हो जाएगी। खैर मैं तो आपसे निवेदन कर सकता हूँ, बाकी आपकी मर्जी। तो मैं ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ। अब देखो जो जख्मी डॉगी होता है, मैं इसमें सिर्फ एक फुल साइज डॉगी के ट्रीटमेंट की बात करूँगा। जो फुल साइज का डॉगी हो जाता है ना, लगभग पंद्रह से बीस किलो बॉडी वेट उसका रहता है, उसके ट्रीटमेंट की हम बात करेंगे। अब दोस्तों खुजली जो सॉरी जो जख्मी डॉगी होता है उसको जख्म दो तरीके से होता है। एक जख्म तो वो, मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना, सब कुछ इसमें सॉल्यूशन आ जाएगा, मेरे व्हाट्सअप नंबर की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना इंस्टाग्राम पे जाने की जरूरत पड़ेगी। अब जो है जख्म दो तरीके का होता है, एक तो जख्म वो जहाँ पे कुत्ता अपने जख्म को चाट नहीं सकता, ठीक है, और एक जख्म वो जो कुत्ता अपने जख्म को चाट सकता है। अब आपको ये देखना है कि भाई उसके पैर पे कहाँ है, अगर उसकी जीभ वहाँ पे पहुँच रही है तो दोस्तों यकीन करें उसका इलाज तो बस मैं एक tablet में ही कर दूंगा बिल्कुल। आपको जो है ivermectin की tablet आती है, दवाई का फ़ोटो मैंने लगा दिया है, ivermectin, ये neomec की थोड़ी सस्ती आती है। तो ivermectin अगर आपको ये डोगी वाली ना मिले तो इंसानों वाली ले सकते हैं, क्योंकि मजबूरी है। तो ivermectin बोलना है, इंसानों वाली शायद ट्वेल्व एम जी में आती है। तो ivermectin की tablet लेनी है और जैसे जो डोगी है फुल साइज का पाँच tablet देनी होती है उसको, एक अब दे दी, फिर दो दिन का गैप रख लिया, यानी तीसरे दिन फिर दे दी, फिर दूसरी और तीसरी tablet में लगभग हमने चार पाँच दिन का गैप रख लिया, फिर तीसरी और चौथी tablet में लगभग एक हफ्ते का गैप रख लिया, और फिर लास्ट में पाँचवीं tablet इसलिए बताता हूँ मैं, चौथी और पाँचवीं को लगभग एक हफ्ते या सात आठ दिन का गैप रख लो, क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है डॉगी अपने जख्म को, क्योंकि उसकी हम मलहम पट्टी तो करने वाले नहीं है, तो जो है खुजली होने की वजह से जख्म को कभी दोबारा से नोच ले, तो इस वजह से एक tablet मैं और बता देता हूँ। तो पाँच tablet हो गई। ivermectin की हम इससे ज़्यादा tablet बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे, एक महीने में हम चार से पाँच ही tablet उसको दे सकते हैं, ठीक है। ये नहीं कि रोज़ डेली दे दोगे तो ज़्यादा काम करेगी, ये एक tablet एक हफ्ते तक बॉडी में असर रहता है, इसलिए मैं ivermectin की tablet बताई, क्योंकि स्ट्रेट हो गया, आज मिला कल ना मिले, तो जब भी आपको मिले पाँच ही tablet खिलानी है बीस से पच्चीस दिन में। जैसे आज मिल गया, पता लगा फिर चार पाँच दिन बाद मिला फिर दे दी, फिर उसके दो तीन दिन बाद मिला फिर दे दी, एवरेज में पच्चीस दिन के आसपास ही उसको इतनी tablet देनी है। दोस्तों पहली ही tablet से आधे घंटे के अंदर सारे maggots मरना स्टार्ट हो जाएंगे। अब डेड बॉडी तो वहीं पे पड़ी रहेगी उनकी, और धीरे धीरे करके वो बॉडी अपने आप ही उनकी निकल जाएगी वहाँ से पस बन के। और डॉगी अगर नहीं जख्म को चाट रहा है तो तो चाट चाट के सारी ड्रेसिंग कर ही देगा अपनी। तो जख्म पे कुछ भी नहीं लगाना, स्प्रे तो बिल्कुल भी भूल के भी यूज मत करें, नहीं कुत्ता दोबारा से आपके पास आएगा भी नहीं। ज़्यादा यूज़ करना चाहते हो betadine वगैरह यूज़ कर सकते हो, और उसको भी दोस्तों वहाँ पे यूज़ करनी है जहाँ डॉगी चाट नहीं पा रहा है, जहाँ चाट सकता है फिर वहाँ पे तो कुछ ज़रूरत ही नहीं है। तो देखा ivermectin से बिल्कुल ठीक हो गया। तो अब जहाँ डॉगी अपने जख्म को चाट नहीं सकता वहाँ के लिए ट्रीटमेंट सुने, ivermectin तो देनी ही देनी है उसको, ऐसे ही देनी है। अब उसके साथ में दो tablet हम और ऐड करेंगे, एक खुजली की जिससे उसको थोड़ी ईचिंग वगैरह ना हो, वहाँ पे थोड़ा जख्म उसका जल्दी से सूख जाए, क्योंकि डेड बॉडी में भी पड़ी रहेगी ना तो उसको इन्फेक्शन ना फैले उस वजह से, maggots की डेड बॉडी। तो उसको क्या करेंगे, amoxicillin छः सौ पच्चीस एम जी की tablet है, और साथ में pridenaslone 10 mg, ये दो tablet हैं, दोनों ह्यूमन वाली ही medicine है और हर जगह मिल जाती हैं। दोनों एक साथ देनी है, दिन में एक बार देनी है और पाँच से छः दिन लगातार देनी है। तो किसी भी टाइम दे सकते हैं। वैसे तो खाना खाने के बाद देनी होती है, पर हम कुत्ते का कैसे ध्यान रखें खाना खाया या नहीं, तो जो है उसको आप किसी भी टाइम दे सकते हैं। तो इससे सारा जख्म सूख जाएगा बहुत जल्दी से। थोड़ा देखो समय ज़रूर लगेगा, जैसे अपने डॉगी के जख्म को चाट नहीं पा रहा है तो ये ना सोचना कि यार उसको तो पाँच दिन दवाई भी दे दी जख्म नहीं सूख रहा। धीरे धीरे करके जख्म पहले वाइट होगा, वाइट से क्योंकि maggots मर जाएंगे ना, डेड स्किन हो जाएगी तो पस बन जाएगी। धीरे धीरे करके वो लाल होना स्टार्ट होगा, फिर धीरे धीरे करके और काला पड़ेगा, पूरी काला पड़ के वो स्किन बन जाएगी। ये फुल साइज डॉगी के लिए ट्रीटमेंट है, जो हाफ साइज़ का होता है, लगभग छः महीने के आसपास का पिल्ला, मतलब हाफ साइज़ का, जैसे आपको लगे भाई दस किलो से उसका वजन ऊपर है, तो यही डोज देनी है, बस आधी आधी tablet कर देनी है। ठीक है, बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट है। आप जख्म पे डालने के लिए आप betadeen वगैरह यूज़ कर सकते हैं, अगर डॉगी आपसे डलवाए तो। जल ज़बरदस्ती नहीं करनी है, medicine दे देना और जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। <clears throat> तो पंद्रह बीस रुपये का ट्रीटमेंट है कुल। और दोस्तों दवाई देने का देखो कितना सिंपल सा तरीका है भाई। जो नॉन वेज वगैरह खाते हैं वो नॉन वेज वगैरह में दे दो, पर मैं नॉन वेज नहीं खाता हूँ, ना मैं लोगों को रिकमेंड करता हूँ, मैं वेजिटेरियन हूँ, तो मैं देता हूँ उनको बर्फ़ी में tablet. अब बर्फ़ी में देखो कितना आसान है देना, बर्फ़ी के अंदर tablet डालो, डॉगी के सामने दूर से ही फेंक दो, वो उसको जो है एकदम खा लेगा, क्योंकि सॉफ्ट होती है, उसके अंदर से tablet भी निकलेगी। लड्डू वगैरह में से तो निकल जाएगी क्योंकि वो खिल जाता है लड्डू। तो बर्फ़ी के अंदर tablet दे सकते हैं। और कुत्ता अगले दिन जैसे आप पुछ पुछ करोगे ना, तुरंत आपके पास भागा भागा आएगा कि हाँ भाई इसने कुछ मुझे कल स्पेशल सा खाने को दिया था। तो वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, तो पर मैंने बिल्कुल अच्छे से समझा दिया है इसमें सब कुछ। तो बर्फ़ी में आप tablet दे सकते हैं, बाकी आप जैसे मर्जी देना चाहो, क्योंकि आपका स्टेट हो गया, आप जानते हो कैसा tablet खाता है वो, पर उसके पेट में अगर tablet जाएगी तो ही काम करेगी। तो दोस्त तो दोस्तों मेरा सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है। अब देखो अगर आपके भाई स्ट्रे डॉग को कुछ हो जाता है, मुझे कुछ मत बोलना। देखो मैं सिर्फ और हेल्प करने के लिए बैठा हूँ, कभी फालतू में आप मुझे जो है फंसा दो किसी चक्कर में। तो ये डिस्क्लेमर है कि एक मतलब बोलना पड़ता है भाई कि आप अपनी डॉक्टर की देख रेख में ये सब करें, क्योंकि जो है जो अच्छा काम करता है ना उसको जो है मुसीबत आ ही जाती है। तो आ, होने वाला एक परसेंट भी कुछ नहीं है दोस्तों, बहुत ही कॉमन सी medicine है, कुछ भी नहीं होने वाला एक परसेंट भी, पर कुछ हो जाता है, उसके लिए मैं कोई जिम्मेदार नहीं हूँ। मैं सिर्फ उनकी मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि वो तो वैसे भी मर ही रहा है बेचारा। जब उसकी आप देखभाल नहीं करोगे, कोई इलाज नहीं करेगा, तड़प तड़प के मरेगा वो, तो जो है कुछ नहीं होने वाला है उसको। पर बाकी फिर भी मैंने बोल दिया है कि आप डॉक्टर की देख रेख में करें, बोलना ज़रूरी है, पता लगा, क्योंकि सोशल मीडिया अकाउंट है, कुछ भी हो सकता है कहीं से भी, क्योंकि डॉक्टर चिढ़ जाते हैं बहुत से, जैसे किसी डॉक्टर के सामने ये वीडियो चली जाए तो। खैर अब तक तो मुझे किसी ने कुछ कहा नहीं है ऐसा कमेंट में, तो मैंने आपको ट्रीटमेंट उसका बता दिया है।
तो बहुत ही सिंपल है ट्रीटमेंट है। अभी इस बीच देखो मैंने कितनी सारी वीडियो डाली हैं। दोस्तों आपको यकीन नहीं आएगा, दिन में के बीस तीस कुत्ते मेरे लिए ठीक करना कोई बड़ी बात ही नहीं है। मैं तो जाता हूँ बस tablet देता रहता हूँ बर्फ़ी में, कुत्ते एकदम पीछे पीछे आ जाते हैं मेरे। जब अगले दिन जाऊँगा ना मैं, सारे बच्चे वहीं पर इकट्ठा हो जाते हैं। आपको यकीन नहीं आएगा, आपके भाई ने बीस से पच्चीस पच्चीस हज़ार प्लस एनिमल्स का ट्रीटमेंट कर दिया अब तक, जान बचा दिया। ऐसा कोई शायद इंजो एंजॉय नहीं होगा इतना बड़ा तो। और सब कुछ अपने पैसों से करता हूँ और सब ऐसे ही करता हूँ, मतलब बहुत ही सिंपल सा है। neomec की जो ivermectin की tablet मैंने बताई है खुजली के लिए भी, चाहे कितना भी खुजली से खुजली वाला है, मैं अलग वीडियो में बताऊंगा वैसे, और फिर भी थोड़ा बता देता हूँ। खुजली वाला एक भी बॉडी पे बाल ना हो, सिर्फ ivermectin और जो tablet बताई है ना यही दे देना। थोड़ा समय ज़रूर लगेगा पर सारे ए टू जेड बाल आ जाएंगे। खुजली के लिए मैं पूरी डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों फिर भी कुछ समझ ना आए, जैसे आप भाई मेरी तरह के बंदे हो, आप एनिमल्स की हेल्प ज़्यादा करते हो, मतलब पर्सनल के लिए भाई अपने डॉगी का आप डॉक्टर से इलाज कराएं, उसके लिए मुझे बिल्कुल भी आप संपर्क ना करें। मैं सिर्फ आवारा जानवर के लिए बताऊंगा ट्रीटमेंट। तो जो मेरे जैसे बंदे हैं मुझे बता देना, मैं आपको उनका व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, क्योंकि वो बहुत सारे डॉगी का ट्रीटमेंट करेंगे, मैं उनको गाइड करता रहूँगा। वीडियो बहुत लंबी हो गई है। तो दोस्तों बस लास्ट में मेरा यही है कि अपने भाई को सपोर्ट करोगे तो बहुत सारी वीडियो इस तरह की बना सकता है और आगे जा सकता है। तो तो दोस्तों बस मैं यही बोलना चाहता हूँ कि प्लीज़ यार इनकी मदद करो, इन ये बेचारे तड़प तड़प के मरते हैं। चलो जख्मी का तो एक बार यह है कि दस दिन में मर जाएगा, पर खुजली वाला यार बहुत ही जिंदा लाश बन के घूमता है, कोई उसको रोटी टुकड़ा नहीं देता है, पागल हो जाता है बेचारा, तड़प तड़प के मरता है। खैर अब आगे वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों बस लास्ट में यही है कि प्लीज़ उनसे जो है हेल्प करें। कुछ समझना है तो मुझे आप इंस्टाग्राम का लिंक है वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको डिटेल में सब कुछ बता दूंगा। और जो है बाकी मैं बताना वही है, ही सब कुछ जो उस वीडियो में बताया है, तो वीडियो को दो तीन बार देख लेना, सब कुछ यार समझ में आ जाएगा। वही tablet बताऊंगा, वही medicine बताऊंगा, क्योंकि जख्मी जब उसको है और मैंने आपको गाइड कर ही दिया है, और फिर भी जैसे जैसे जख्मी जो डॉगी अपने जख्म को चाट रहा है ना, और आपको लगता है यार बहुत बड़ा जख्म है, एक इस ivermectin के साथ में और भी देना चाहिए, तो यही amoxicillin और pridenaslone आप उसको दे देंगे। आप दो रुपये और खर्च कर लो तो जख्म और जल्दी से सूख जाएगा, वो खुद से ड्रेसिंग कर ही रहा है, तो आप जैसा सही लगे आप कर सकते हो। मतलब मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि जहाँ डॉगी अपने जख्म को चाट सकता है वहाँ के लिए आप tablet नहीं दोगे, amoxicillin और pridenaslone दे सकते हो आप, वहाँ के लिए भी दो, और जो है जल्दी और रिकवरी हो जाएगी। वो तो मैंने इसलिए बताया कि बहुत से लोग मुझे बोलते हैं कि सर मैं स्टूडेंट हूँ, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, ये वो, उस सब के लिए बताया मैंने। तो अगर आप जो है जख्म सूख चाटता है वहाँ के भी लिए tablet यूज़ कर सकते हैं, या डॉगी अपने जख्म को चाट नहीं सकता वहाँ के लिए तो करनी ही करनी है यार, क्योंकि वहाँ पे जो है जख्म को चाट नहीं पा रहा है वो, तो वहीं पे इन्फेक्शन ना फैल जाए, तो थोड़ा समय लगेगा, ठीक वो ivermectin से भी हो जाएगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट होगा, पर यह है कि थोड़ा समय लगेगा, दस दिन में होना होगा तो बीस दिन में होगा। तो अभी इतनी नॉलेज थी मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, बाकी एक दो वीडियो और बनाऊंगा मैं इस सब के लिए, तो इसको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नमस्ते दोस्तों, और सबकी हेल्प करें।